दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लिया है गुढ़हल का फूल अब गुढ़ल के फूलों के बहुत सारे फायदे होते हैं और साथी साथ इनके गुढ़ल के फूलों की पत्तियों के भी बहुत ज़दा उपियोग में ला करके हम अपने बालों को सफेद होने से बचा सकते हैं गुढ़र के फूल और पतियां दोनों का इस्तिमाल किया जाता है बालों की अलग अलग परेशानी को ठीक करने के लिए ये फूल बालों का जढ़ना रोकने के अलावा इन्हें दोबारा बढ़ने के लिए बढ़ावा भी देते हैं और समय से पहले अगर आपके बाल सफेद होने लगे हैं तो भी उसे ये प्रिवेंट करना शुरू कर देते हैं अगर आप अपने गार्डन में बहुत सारे गुड़हल के फूल अगर पा जाते हो तो जरूर इसका इस्तमाल करिए दोस्तों ये जो ट्रंक है ये इसमें बहुत ही अच्छे से एंटी ऑक्सिडेंट मिनरल से बहुत ही अच्छा इन्जाइम पाया जाता है जो हमारे बालों के लिए काफी जादा बेनिफिशल होते हैं ठीक है और उसी के साथ में आपको देखिए जैसे मैं ने पत्तियों का जिक्र किया आप लोगों से तो गुड़हल के जो पत्तियां होते हैं इसे आप जरूर लीजिए ठीक है एंटी ऑक्सिडन से भरपूर होते हैं गुड़हल और इनके पत्तियां तो और भी ज़्यादा कमाल करते हैं बालों की ग्रोथ अगर अच्छी करनी चाहते हैं बालों को अगर एक हेल्दी बनाना चाहते हैं तो आप ये बहतरीन हर्प्स हैं दोस्तों जिसे की हम सभी जानते हैं बड़ इसका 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 कैसे करेंगे वो मैं आज आप लोगों को बताओं कि आपके बालों को ये खुबसूरत बनाएगा बहुत अच्छे इसमें बून पाये जाते हैं जैसे बहुत सारी समस्यां से ये छुड़कारा दिलाते हैं तो चलिए आज हम सबसे पहले क्या करने वाले हैं गुढल के इन पूलों के साथ में इन पत्तियों को भी लेना बहुत ज़रूरी है बहुत ही आसानी से ये मिल जाती है हमारे इंडिया में तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है जैसे मैंने बगीचे से तोड़कर लाया है बिल्कुल आप इसी तरह से ले सकते हो ठीक है एक पत्ति को अच्छी तरह से आप यहां पत्तियों को अच्छी तरह से ले लेना है और मैं वन बाई वन करके इस तरह से पत्तियों को एक साथ में ले लेती हूं और उसके बाद हम इसे अच्छी तरह से कट करेंगे तो बारिक बारिक फॉर्म में आपको इसे कट कर लेना है ताकि जब भी आप इसे इसका आपको ए आपके बालों की ब्लड सर्पूलेशन काफी अच्छी होती है वैसे तो हीबिसकल जो होता है बहुत जादा उप्योग में लिया जाता है अगर गंजेपन का शिकार है तो यहां पे आपको ज़रूर इस्सिमाल करना चाहिए क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छे से ऐसे अगर आप कहीं से भी बाल नहीं आ रहे है तो यह इसके अंदर ने एक लबलबा पंसा भी होता है जैसे आप मेहसूस करिएगा कभी कटिंग करने के बाद देखे मैं आप लोगों को बता रही हुत इस तरह से दिखिए आप लोगों को चिकट पन दिख रहा ना यह बहुत बालों के लिए तो ग्रोथ अच्छी होती है ब्लड सर्कुलेशन काफी ज़्यादा अच्छा हो जाता है इसकी वज़े से और हिबिसकस का इस तरह से इस्तमाल करते रहेंगे तो जिनके गंजापन होते हैं जैसे कि दवाईयां दवाईयों में इसका इसका इस्तमाल किया ज तो गुढ़ल को इस तरह से स्कैल्प पर एक एस्ट्रिजेंट एजेंट के तोर पर यह काम करता है और स्कैल्प के जो पोर्स होते हैं पोर्स और जो ग्लांड्स निकलते हैं इससे यह तेल को यह कंट्रोल करता है तो बालों के लिए गुढ़ल की पतियां इस्तमाल करने का बहुत अच्छा solution है यह आपके पालों को soothing प्रोवाइट करता है cooling effect देता है यह तो अच्छी तरह से हमने इस तरह से इसे ले लेना है इसको अच्छी तरह से आपको क्या करना है पीस लेना है mixer grinder में इसके साथ में मैं aloe vera भी आड़ करूँगी तो यहाँ पर मैंने इस तरह से इसे अपने गार्डन में लगा करके रखा हुआ है इसे भी मैं इसमें आड़ करूँगी और इसी के साथ में में इसका एक पेस्ट बना करके रेडी करने वाली हूँ तो इस तरह से आपको भी ले लेना है इसे तो चलिए friends हमने यहाँ पे इसे mixer grinder में अच्छी तरह से इस त देख सकते हो यह इतना powerful remedy है दोस्तो जैसे मैंने आप लोगों के साथ में इसे share कर लिए इसका यह देखिए इसका consistency देख सकते हो आप बिल्कुल इस तरह से दिखने में हरा है लेकिन सफेद बालों को यह बहुत ही तेजी से काला करेगा और इसका जो जेली consistency आप देख सकते यह जो लबापण है इनके पतियों में आपको मिल जाएगा दोस्तो जो की scalp में blood circulation को ठीक करने का काम करेगी साथी साथ बालों को यह जीवन भर के लिए आपके काला बनाएगी मैं आप लोगों के साथ में इसके बहुत सारे गुण जो benefits है वो आप लोगों को बताया है बिल आपके बाल और जल्दी से काले होंगे बहुत ही सिंपल रेमेडी है देखे इस तरह से हीबिसकस ओई आपको मिल जाता है जो की बहुत अच्छे होते हैं जिसे की मैंने आप लोगों से कहा जो डेंडर्फ की अगर प्रॉब्लम हो रखी है ना तो हीबिसकस आपको इस तरह स यह ओईल भी आप ले सकते हैं देखे मैंने जैसे की लिया है और मैं इस रेमेडी को हफते में एक बार जरूर प्रिपर करके लगा लेती हूं दोस्तों जिसे की समय से जो पहले होने वाले जो बाल सफेद होते हैं ना वो नहीं होते हैं प्रांगरत रूप से गुढ़ल का इस्तिमाल करते रहने से सफेद बालों को छुपाने के लिए आपको कोई भी कैमिकल या फिर ऐसे डाय लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी कभी अगर आपने प्राकुर्तिक डाय बना करके नाचुरल डाय इस तरह से प्रिपेर गया दोस्तों क्योंकि गुढ़ल में इसको अची तरह से मिक्स कर लोगी यह ओईल के साथ में इन हैंस हो गया है यह आपकी रेमेडी दोस्तों जो कि सफेद बालों के लिए है आप अपने बालों को अगर जीवन भर के लिए काला बना करके रखना चाहते हैं यह देखिए थोड़े बहुत पते रहेगे तो आप अपने फेस पे भी लगा सकते हैं जूरिया नहीं पढ़ने देता है जल्दी से यह सारी जो चीजे हैं कमाल की हैं तो इसका यूज करने से ही आपको समझ में आ जाएगा कि आप कितना अच्छा और पावरफुल और नाच्रल जो चीजे हैं उसका इस्सिमाल करके अपने बा बाई बाई वडि नहीं विलीट